नमस्कार। कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक। हम जानते हैं वर्गीकृत आंकड़ों के बहुलक का सूत्र है L plus F one minus F zero बटा two F one minus F zero minus F two गुना एच, जहां पर L होता है बहुलक वर्ग की निचली सीमा, H होता है वर्ग अंतराल का माप, F1 होता है बहुलक वर्ग की बारंबारता, F0 होता है बहुलक वर्ग से पहले वाले वर्ग की बारंबारता और F2 होता है बहुलक वर्ग से अगले वर्ग की बारंबारता। अब हम प्रश्नावली 14.2 का दूसरा प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित आंकड़े 225 बिजली उपकरणों के प्रेक्षित जीवन काल जो कि घंटों में है की सूचना देते हैं। तो देखिए 0 से 20 घंटे चलने वाले कितने उपकरण हैं? 10। 20 से 40 घंटे तक चलने वाले कितने उपकरण हैं? 35। 40 से 60 घंटे तक चलने वाले कितने उपकरण हैं? बावन। इस प्रकार से हमें यह सारणी दी गई है। हमें उपकरणों का बहुलक जीवन काल ज्ञात करना है। आइए शुरू करते हैं। ये हमें सारणी दी गई है। सबसे पहले अधिकतम बारंबारता कितनी है? इकसठ। इसका अर्थ है इसी का बहुलक वर्ग होगा 60 से 80, यानी इस सारणी में से हमें बहुलक वर्ग ज्ञात करना था, वो बहुलक वर्ग आएगा 60 से 80, क्योंकि सबसे बड़ी बारंबारता इकसठ है और वह 60 से 80 वर्ग की ही है। L होता है बहुलक वर्ग की निचली सीमा जो कि है 60, F1 है बहुलक वर्ग की बारंबारता जो कि है इकसठ, F0 होता है बहुलक वर्ग से पहले वाले वर्ग की बारंबारता जो कि है बावन, और F2 होता है बहुलक वर्ग से अगले वर्ग की बारंबारता यानी कि 38।
H होता है किसी भी वर्ग के ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस कर दीजिए। जैसे कि हमने बहुलक वर्ग में 80 में से 60 को घटाया तो हमें प्राप्त हुआ 20। आइए अब हम बहुलक ज्ञात करें। बहुलक का सूत्र है L plus F one minus F zero बटा two F one minus F zero minus F two गुना एच। तो देखिए L की जगह आ जाएगा 60, F1 की जगह आएगा इकसठ माइनस एफ जीरो की जगह बावन और नीचे हर में टू एफ वन यानी दो गुना एफ वन है इकसठ यानी दो गुना इकसठ माइनस एफ जीरो यानी माइनस बावन, आगे है माइनस एफ टू यानी कि माइनस अड़तीस, इसके बाद ब्रैकेट बंद, उसके आगे है गुना एच, गुना एच है बीस। तो अब अगले स्टेप में देखिए साठ को हम ऐसे ही नीचे उतार लेंगे, ब्रैकेट के अंदर इकसठ माइनस बावन होता है नौ बटा नीचे दो गुना इकसठ होता है एक सौ बाईस, एक सौ बाईस में से बावन माइनस करने पर प्राप्त होगा सत्तर और सत्तर में से अड़तीस माइनस करने से हमें प्राप्त होगा बत्तीस और उसके आगे है गुना बीस। अगले स्टेप में देखिए बीस को हम ऊपर नौ से गुना करेंगे तो हमें प्राप्त होगा एक सौ अस्सी, बीस नाया एक सौ अस्सी और इस एक सौ अस्सी को बत्तीस से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा पांच दशमलव छह दो पांच। अगले स्टेप में साठ में पांच दशमलव छह दो पांच जमा करने पर हमें प्राप्त होगा साठ और पांच पैंसठ दशमलव छह दो पांच। प्रकार से हमें बहुलक प्राप्त हुआ पैंसठ दशमलव छह दो पांच। तो उपकरणों का बहुलक जीवन काल कितना प्राप्त हुआ? पैंसठ दशमलव छह दो पांच घंटे। तो देखा आपने, हमने बहुलक के सूत्र की मदद से इन उपकरणों का बहुलक जीवन काल ज्ञात कर लिया है। आशा करता हूं यह प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।